इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि CSS को एक HTML page में ऐड किस तरह से किया जाता है। CSS को HTML में ऐड करने के तीन तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है Inline CSS, जिसको स्टाइल एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करके HTML pages में ऐड किया जाता है। इसके बाद दूसरा तरीका हमारे पास होता है Internal CSS. Internal CSS का मतलब कि स्टाइल टैग लगा दो और उस HTML की CSS HTML page के स्टाइल टैग के अंदर डाल दो। और उसके बाद सबसे ज्यादा यूज होने वाला होता है External CSS, यानी कि एक डॉट CSS file बना लो और उस डॉट CSS file के अंदर अपने सारे स्टाइल्स डाल दो। इस वीडियो में बहुत क्लोजली आप लोगों को बताऊंगा तीनों में क्या डिफरेंस है, कब कौन सी यूज करनी चाहिए एंड कब कौन सी अवॉइड करनी चाहिए। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं, इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच ओपी लिखना मत भूलना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स रोल द Intro. तो तीन तरीके मैंने आप लोगों को बताए थे कि किसी भी HTML page में CSS अगर आपको ऐड करनी है तो होते हैं। यहाँ पर जल्दी से सबसे पहले काम ये करूँगा कि एक वीडियो 15 नाम से फोल्डर बनाऊंगा, शिफ्ट राइट क्लिक करके ओपन विद कोड करूंगा और यहाँ पर एक index dot H T M L बनाकर एक बॉयलर प्लेट टेम्पलेट डाल दूंगा। और अगर आप लोगों ने Playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लें आप लोग, Playlist को एक्सेस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैं वापस आऊँगा अपने वीडियो 15 वाले HTML code में। मान लो एक हमारे पास बेसिक सी HTML है, मैंने यहाँ पर लिखा है I am a good boy और इसके बाद मान लो मैंने यहाँ पर एक एच वन डाली और मैंने लिखा कि अबाउट मी, ठीक है, और यहाँ पर मैंने डिव के अंदर डाल दिया I am a good boy. मान लो मैंने एक पैराग्राफ भी डाल दिया everyone is good in some way or the other, does this even make any sense? मान लो मैंने ये डाल दिया, ठीक है। यहाँ पर मैं व्यू पे क्लिक करके टॉगल वर्ड रैप करूंगा, शिफ्ट राइट क्लिक नहीं राइट क्लिक करूंगा, कमांड पैलेट में जाकर स्क्रीन कास्ट मोड को टॉगल कर लूंगा। आप सुनना मेरी बात को ध्यान से। देखो, अगर मैंने यहाँ पर इसको स्टाइल करना है तो एक बहुत ही शॉर्टकट तरीका, जिसको मैं देसी तरीका भी कहता हूँ, मतलब कि बहुत ही क्विक एंड डर्टी तरीका मेरे पास होता है कि मैं यहाँ पर एक स्टाइल टैग डाल दूंगा। सबसे पहले ये इसको प्रीव्यू करके देखते हैं ये दिख कैसा रहा है। तो यार ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। मैंने जूम किया है आप लोगों को दिखाने के लिए, बट आपको ऐसे दिखेगा विच इज़ फाइन, ठीक है, बट मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको दिखे। अभी जो अबाउट मी लिखा हुआ है, मान लो मैं इसके बैकग्राउंड को येलो करना चाहता हूँ और इसके फॉन्ट को रेड करना चाहता हूँ फॉर सम वियर्ड रीजन, ठीक है, लेट्स do it, करके देखते हैं। तो एक बहुत ही क्विक एंड डर्टी भी मेरे पास क्या है कि मैं यहाँ पर स्टाइल एट्रीब्यूट लगा दूंगा, इसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा कलर और मैं यहाँ पर मान लो येलो लिख देता हूँ। और आप देखो वी एस कोड मेरी पूरी मदद कर रहा है, मुझे पूरा सपोर्ट कर रहा है लिखने में, जो जो चीज़ मैं सोच रहा हूँ ये मुझे ऑटो कंप्लीट करके दे रहा है। And that's one of the reasons we are using V S Code. और अगर आप लोग रेपलेट में या ऑनलाइन किसी भी I D E में आप जाते हैं तो इस तरह का सपोर्ट आपको मिलता है। यही रीज़न है कि हम नोटपैड में कोडिंग नहीं करते हैं। स्टार्टिंग में बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछा था मुझसे कि यार हम नोटपैड में क्यों नहीं करते, इसमें क्यों करते हैं, इसमें ऐसा क्या है जो नोटपैड में नहीं है। तो ये है, ठीक है। अब मान लो मैं एक और प्रॉपर्टी ऐड करना चाहता हूँ। पहले मैं ये दिखा दूँ कि ये प्रॉपर्टी अप्लाई हो गई, आप देखो इसका कलर येलो हो गया है। अब मान लो मैं इसका बैकग्राउंड रेड करना चाहता हूँ, बैकग्राउंड कलर रेड, ठीक है, और यहाँ पर बैकग्राउंड भी रेड हो जाएगा। तो यहाँ पर जो जो मैं करना चाहता हूँ CSS की सहायता से वो मैं कर सकता हूँ। इंडिविजुअल एलिमेंट्स में ऐड करना चाहता हूँ चीज़ों को तो वो मैं कर सकता हूँ। Now this is not considered a good practice, इसको एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं माना जाता है। क्यों नहीं माना जाता है अभी थोड़ी देर में बताऊँगा, लेकिन दो और तरीके मैं आप लोगों को बताता हूँ ऐड करने के CSS to a web page. एक काम करता हूँ, इसका जो टाइटल है ना, मैं एक काम करता हूँ, इसका टाइटल ये लिख देता हूँ, three ways to add C S S to H T M L, ठीक है। तो जो हमारा पहला तरीका है जो कि मैंने लिखा हुआ, मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर डिव यूज़ करता हूँ और ऑर्डर्ड लिस्ट यूज़ करूँगा मैं, ओ एल, ठीक है, और एक लिस्ट आइटम लिखूंगा और मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ, पहला तरीका है inline CSS, ठीक है। तो inline CSS के बारे में मैंने आपको बताया, इसको inline CSS कहते हैं कि किसी भी एक एलिमेंट को पकड़ के स्टाइल एट्रीब्यूट के अंदर CSS से लिख देने का क्या होगा, वो जो CSS है वो अप्लाई हो जाएगी उस एलिमेंट के अंदर, बस यही होगा। तो अभी तक हमने यहाँ पर inline CSS के बारे में पढ़ा, पहला तरीका। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका। तो यहाँ पर मैं एल आई लिखूंगा। दूसरा तरीका है Internal CSS, ठीक है। तो दूसरा तरीका ये कहता है कि यार आप ऐसे मत करो, ठीक है, मैं इसको ज़रा रेप्लिकेट करता हूँ और ये हटा देता हूँ स्टाइल एट्रीब्यूट। हम कहेंगे ऐसे मत करो, एक स्टाइल टैग लिख लो, ठीक है। ध्यान से सुनना, कंफ्यूज मत होना, बहुत आराम से सुनो मेरी बात को। स्टाइल टैग लगा दो यहाँ पर हेड के अंदर टाइटल के बाद यहाँ पर, और अपने सेलेक्टर और डिक्लेरेशन सब यहाँ पर लिखो, ठीक है। तो जो हमारा सेलेक्टर है वो क्या है, एच वन। मैं कहूँगा इस पेज के सारे एच वन को क्या करो, बैकग्राउंड कर दो इसका येलो और कलर कर दो इसका रेड, ठीक है। I think मैंने कलर येलो किया था पहले, तो मैं कलर येलो बैकग्राउंड रेड ही कर देता हूँ, ठीक है। कलर कर दो येलो, बैकग्राउंड कर दो रेड, वही बात है, ठीक है। तो कलर मैंने येलो कर दिया, बैकग्राउंड रेड कर दिया, अभी भी वही होगा जो पहले हुआ था। लेकिन how is this different from inline C S S? Inline C S S में मुझे हर एलिमेंट पे ऐड करना पड़ेगा स्टाइल, समझ लो आप लोग। यहाँ पर अगर मेरे पेज पे 100 एच वन भी है ना तो ऑटोमेटिकली मैं कर सकता हूँ ये चीज़, लेकिन यहाँ पर मुझे इंडिविजुअली हर एलिमेंट में style is equal to, style is equal to, style is equal to करना पड़ेगा बार बार। तो मैं नहीं चाहूँगा मुझे बार बार करना पड़े। चलो मान लो मैंने कर भी लिया बार बार, हर एलिमेंट में मैंने स्टाइल इज इक्वल टू लगा भी दिया। अब मुझे मान लो चेंज करना है, मान लो फॉर सम रीज़न मुझे मेरे बॉस ने बोल दिया कि यार हमारी प्रोडक्शन वेबसाइट में बैकग्राउंड कलर को रेड नहीं, बैकग्राउंड कलर को मरून करना है, तो मैं क्या लेकर बैठूंगा सारे एलिमेंट्स को एक एक करके सब में मरून करूंगा क्या रेड की जगह? नहीं, मैं ये चाहूँगा कि मैं बल्क एडिट करूं। और अगर मैं Internal CSS का प्रयोग कर रहा हूं और inline CSS का प्रयोग नहीं कर रहा हूं तो मैं बल्क एडिट कर सकता हूं। मुझे क्या करना है, यहाँ पर रेड की जगह एक जगह मरून कर देना है और मेरे पेज के सारे एच वन मरून हो जाएंगे।
लेकिन अगर मैंने इंडिविजुअली हर एलिमेंट में ऐसे लिखा हुआ है style is equal to style is equal to style is equal to करके, तो मुझे सबसे पहले तो वो सारे एलिमेंट्स ढूंढने पड़ेंगे, उसके बाद उन सब में इंडिविजुअली मुझे करना पड़ेगा। तो इसीलिए inline CSS उतनी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं की जाती है। बट inline CSS जो होती है वो आपको पता होनी चाहिए कि क्यों होती है, किस तरह से इस्तेमाल आप लोग कर सकते हो। आप करोगे इंटरनल या फिर जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली होती है External CSS, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। अब External CSS का आइडिया ये होता है कि यार अगर आप Internal CSS लिख रहे हो तो आपका स्टाइल टैग ग्रो करता जाएगा। मान लो मैं यहाँ पर CSS लिखे जा रहा हूँ, लिखे जा रहा हूँ, लिखे जा रहा हूँ, तो आपकी जो HTML file है वो ग्रो करती जाएगी, करती जाएगी, करती जाएगी। तो क्यों ना हम जो CSS यहाँ पर लिख रहे हैं, क्यों ना हम उस CSS को एक फाइल में लिख लें। बस यही आइडिया है External CSS का कि यार जो चीज़ आप यहाँ लिख रहे हो यहाँ मत लिखो, आप एक फाइल में लिख लो। तो हम यूज़ करेंगे एक लिंक टैग का, कोलन CSS लिखूंगा तो ये शॉर्टकट यहाँ पर कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि भाई style dot C S S के अंदर मैंने अपनी CSS लिख दी है। क्या करा है मैंने, style dot C S S के अंदर अपनी CSS लिख दी है, वहाँ जाकर देख लो, ठीक है। कुछ इस तरह से मैंने करा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैं style dot C S S कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ। और style dot C S S जैसे ही मैं यहाँ पर लिखूंगा और मैं उसके अंदर ये स्टाइल्स डालूंगा, अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि स्टाइल्स हट चुके हैं मेरे पेज से, बाय the way कोई बैकग्राउंड रेड नहीं है, कुछ येलो नहीं है, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पर ऐड करूँगा तो ये जो style dot C S S है इसको मैंने लिंक कर रखा है यहाँ पर। तो लिंक टैग क्या करता है, लिंक कहता है कि as a style sheet style dot C S S को लिंक कर दो, तो क्या होगा, ये CSS ऐड हो जाएगी मेरे पेज पे। It's as simple as that यार, ठीक है। I hope कि आप लोगों को समझ में आ चुका है ये सब और आप लोग इस चीज़ को बहुत क्लियरली समझ चुके होंगे कि inline C S S, internal C S S and external C S S में क्या डिफरेंस है। अब मैं आप लोगों को ये बताता हूँ कि कब आपको कौन सी वाली इस्तेमाल करनी है। देखो यार, inline CSS आप लोग बिल्कुल भी इस्तेमाल आ, कोशिश करना कि ना करो, ठीक है। मैं कह रहा हूँ कोशिश करना आइडियल सिनेरियोज में कि आप inline CSS इस्तेमाल ना करो, लेकिन inline CSS अगर ऑटोमेटिकली जनरेट हो रही है, जिसके बारे में मैं आप लोगों को आगे भी बताऊंगा, अभी आप कंफ्यूज मत होना। अभी एज अ बिगिनर आप ये समझो कि inline CSS आपको कम से कम इस्तेमाल करनी है, इनफैक्ट आपको अवॉइड ही करनी है, ठीक है। Internal CSS आप लोग तब इस्तेमाल करोगे जब आपका वेब पेज काफ़ी छोटा है और आपको बस थोड़ी बहुत हल्की फुल्की CSS लिखनी है। जैसे कि मैं आपको एक बहुत अच्छा यूज़ केस बताता हूँ Internal CSS को यूज़ करने का। जब मैं बूटस्ट्रैप में वेबसाइट्स लिखा करता था तब मेरी वेबसाइट में सारी की सारी स्टाइलिंग तो बूटस्ट्रैप कर रहा होता था, लेकिन कभी-कभी मुझे हल्के फुल्के ट्वीक्स करने पड़ते थे, तब मैं Internal CSS इस्तेमाल करता था। External CSS आप लोग तब इस्तेमाल करोगे जब आप एक बड़ी प्रोडक्शन ग्रेड वेबसाइट बना रहे हो, and in most of the cases if you are working on a serious project आप किसी ना किसी तरह की प्रोडक्शन ग्रेड वेबसाइट ही बना रहे होगे, और अगर आप लोग एक प्रोडक्शन ग्रेड वेबसाइट बना रहे हो तो आप चाहोगे कि आप उसमें बेस्ट प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल करो, and using external style sheet is considered a good practice. क्यों? क्योंकि आप लोग एक स्टाइल शीट को एक एच टी एम एल से डिटैच कर सकते हो, अटैच भी कर सकते हो। आप अपने कलीग से कह सकते हो कि तू स्टाइल शीट पे काम कर, मैं एच टी एम एल पे काम करता हूँ, तू स्टाइल्स लिख ले, मैं यहाँ पर एच टी एम एल में काम कर रहा हूँ। तो पैरेलली आप बहुत अच्छी तरह से काम कर सकते हो। इस तरह की चीज़ें बहुत ईजिली हो जाती हैं अगर आप लोग एक्सटर्नल स्टाइल शीट यूज़ करते हो। And in most of the cases किसी भी तरह के प्रोडक्शन ग्रेड प्रोजेक्ट में आप जाओ, बड़ी बड़ी वेबसाइट जो कि लिखी गई हैं, चाहे फिर वो नेटफ्लिक्स हो, यूट्यूब हो, या फिर वो कोरा हो, या फिर वो फेसबुक हो, Instagram हो, व्हाट्सएप वेब हो, कुछ भी हो, in most of the cases इन सारी वेबसाइट्स में आपको एक्सटर्नल स्टाइल शीट्स ही मिलेंगी। तो आप लोग का रिवीजन करवा देता हूँ। Inline CSS का मतलब कि एलिमेंट में ही स्टाइल टैग लगाकर आपने CSS लिख दी। Internal CSS का मतलब कि आपने स्टाइल टैग लगाकर लिख दी CSS, and external CSS का मतलब कि आपने एक स्टाइल डॉट CSS या फिर कोई भी नेम डॉट CSS नाम की फाइल बनाकर आपने एक CSS file link कर दी। आई होप कि आप लोग को इन तीनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। एंड I know कि I am going little slower क्योंकि बहुत सारे लोग इस कोर्स में बिगिनर्स हैं। मैं आप लोग को दोबारा बोल रहा हूँ, we are going to raise the bar like anything. हम बहुत खतरनाक प्रोडक्शन ग्रेड वेबसाइट्स बनाने वाले हैं आने वाले वीडियोस में। तो आप लोग एक्साइटेड हो कि नहीं मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। अब यहाँ पर अगर आपने ये Playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर से एक्सेस कर लेना। Source Code में सारा अपडेट करता जाऊँगा, उसकी चिंता मत करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.